हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। मैग्नेट ब्रेन्स जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है मानव भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक का तीसरा चैप्टर पढ़ रहे थे। चैप्टर का नाम क्या था? चैप्टर का नाम था मानव विकास। इस चैप्टर का पाठ परिचय हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था और इसके बाद मैंने आप लोगों को मानव विकास और वृद्धि के मायने समझा दिए थे। मैंने आप लोगों को यह भी बताया था कि दो एश, एक एशिया, एशियाई देशों के दो मित्र, खासकर महबूब उल हक और अमर्त्य सेन के द्वारा किस तरीके से मानव विकास की संकल्पना जो थी वो प्रस्तुत की गई थी। इसके बाद मैंने आप लोगों को बताया था कि शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधनों तक पहुंच, ये तीन आयाम हैं जो कि मानव विकास को प्रेषित करते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग समझेंगे मानव विकास के चार स्तंभ। मतलब यदि हम एक इमारत की बात करें, एक बिल्डिंग की बात करें, उस बिल्डिंग का नाम मान लीजिए मानव विकास रख दिया जाए, उस मानव विकास की अवधारणा जो है वो किन चार पिलर्स पर खड़ी हुई है, आज हम लोगों को इन बातों को इस वीडियोज में डिस्कस करना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधनों तक पहुंच, शिक्षा आप लोगों को पता है एजुकेशन, स्वास्थ्य मतलब हेल्थ, और संसाधनों तक पहुंच मतलब आप ऐसा समझ सकते हैं इनकम यानी आय। ये तीन चीजें सुनिश्चित करती हैं किसी भी देश के लोगों का मानव विकास का स्तर क्या है। लेकिन इन तीन स्तरों के अलावा या इन तीन स्तरों को अगर हमने प्राप्त करना है तो उस इमारत को किन चार पिलर्स पर खड़ा किया जा सकता है, यानी हम मानव विकास की हम लोग बात कर रहे हैं तो मानव विकास की ये जो अवधारणा है वो किन चार पिलर्स पर खड़ी है, आज हम लोगों को इस वीडियो को समझना है बहुत अच्छे से। चलिए स्टार्ट करते हैं। मानव विकास के चार स्तंभ, the four pillars of human development. जिस प्रकार किसी इमारत को स्तंभों का सहारा होता है, उसी प्रकार मानव विकास का विचार भी समता, सतत पोषणीयता, उत्पादकता और सशक्तिकरण की संकल्पनाओं पर आश्रित है। देखिए, हम लोगों ने शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधनों तक पहुंच, ये तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझ लिया कि अगर ये तीन चीजें किसी के पास है तो मानव विकास सुनिश्चित हो जाएगा। लेकिन इन तीन चीजों की प्राप्ति किस प्रकार होगी, आज हम लोगों को इस वीडियो में समझना है। वो किस प्रकार होगी? वो होगी समता से। समता हम लोगों को पता है, यदि सब लोग इक्वल रहेंगे, समान रहेंगे, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, समता। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, एक एक चीज समझ लेते हैं। पहले हम समता का कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, फिर हम सतत पोषणीयता समझ लेंगे, फिर उत्पादकता, और लास्ट में हम लोग समझेंगे सशक्तिकरण। एक एक चीज समझना है, बहुत बारीकी से समझना है, बहुत आसान है, लेकिन जरा सा भी इसमें अगर आप लोगों को मिस हो गया या आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो ये वीडियो बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाली है। एक एक चीज हम लोगों को समझना है, ठीक है। सबसे पहले समता का मतलब हम लोग समझ लेते हैं कि क्या होता है।
समता का आशय प्रत्येक व्यक्ति को उपलब्ध अवसरों के लिए समान पहुंच की व्यवस्था करना है। मतलब समता का मतलब क्या है कि हर व्यक्ति के पास अपॉर्चुनिटी या अवसर जो होने चाहिए वो समान होने चाहिए, चाहे कोई व्यक्ति अमीर हो, चाहे कोई व्यक्ति गरीब हो, चाहे कोई व्यक्ति ऊंची जाति का हो, चाहे कोई व्यक्ति नीची जाति का हो, चाहे कोई व्यक्ति बहुत मैदानी इलाके में रह रहा हो या फिर कोई व्यक्ति बहुत रिमोट इलाके में जहां पर पहाड़ियां हैं, जहां पर रेगिस्तान है, वहां पर रह रहा हो, सभी के लिए समान अवसर उपलब्ध होने चाहिए, तभी तो वो शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधनों तक पहुंच सुनिश्चित कर पाएगा। तो यही कॉन्सेप्ट है समता का। क्या मतलब है कि प्रत्येक व्यक्ति को उपलब्ध संसाधनों के लिए समान पहुंच की व्यवस्था, लोगों को उपलब्ध अवसर लिंग, प्रजाति, आय और भारत के संदर्भ में जाति के भेदभाव के विचार के बिना समान रूप से होना चाहिए। मतलब कोई व्यक्ति किस लिंग का है, मतलब वो पुरुष है या स्त्री है, इस बात से मतलब नहीं होना चाहिए, उसके पास अवसर जो होने चाहिए वो समान होने चाहिए। प्रजाति, हमें पता है कि भारत में हाँ, जो है क्षेत्रीय विविधता भी पाई जाती है। उत्तर भारत के लोग अलग तरीके से दिखते हैं, दक्षिण भारत के अलग तरीके से दिखते हैं। अगर हम पश्चिम भारत के देखें और पूर्वी भारत के लोग देखें, ये भी अलग तरीके के दिखते हैं। हमें पता है कि नाक नक्शा हर व्यक्ति का अलग होता है, लेकिन इस भेदभाव के बिना भी हर व्यक्ति के पास क्या होने चाहिए, समान अवसर होने चाहिए। आय, हमें पता है कि भारत में लगभग 20 से 30 करोड़ लोग जो हैं वो गरीब हैं, पर क्या गरीब होने के कारण अवसरों की जो पहुंच है वो लिमिट हो जाती है या सीमित हो जाती है? ये ऐसा नहीं होना चाहिए। और अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें, भारत के संदर्भ में इसलिए हम लोग बोल रहे हैं क्योंकि मानव विकास, अगर हम लोग आगे वाली वीडियोस में पढ़ेंगे कि मानव विकास की अगर हम लोग रिपोर्ट देखेंगे तो उसमें विभिन्न कंट्रीज या विभिन्न देशों की बात होती है। तो हर व्यक्ति, हर देश की परिस्थिति अलग होती है। भारत के संदर्भ में जाति प्रथा कुछ ज्यादा ही प्रोमिनेंट है, प्रबल है, इसलिए यहां पर जाति के, ऐसा तो नहीं है कि उच्च जाति के लोगों को समान अवसर ज्यादा मिल रहे हैं या ज्यादा अपॉर्चुनिटीज या अवसर मिल रहे हैं और निम्न जाति के लोगों को उतने अवसर नहीं मिल रहे हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा, लिंग, प्रजाति, आय और भारत के संदर्भ में अगर हम लोग देखें जाति के भेदभाव के बिना भी समान होने के अवसर, समान अवसर होने चाहिए उपलब्ध। ठीक है, यद्यपि ऐसा ज्यादातर तो नहीं होता, फिर भी यह लगभग प्रत्येक समाज में घटित होता है। हमें पता है कि भारत में धीरे धीरे लिंग, प्रजाति, आय और भारत के संदर्भ में जाति प्रथा धीरे धीरे कमजोर हो रही है, लेकिन आज हो तो रही है ना, भले ही कम हो रही है। तो इन सब चीजों के बावजूद अगर किसी व्यक्ति के पास समान रूप से समता या अपॉर्चुनिटी उपलब्ध है तो हम लोग बोलेंगे कि वो शिक्षा तक पहुंच सुनिश्चित कर सकता है, वो स्वास्थ्य तक पहुंच सुनिश्चित कर सकता है और वो संसाधनों तक पहुंच सुनिश्चित कर सकता है। हमें समय समय पर देखिए टीवी में बहुत ज्यादा न्यूज जो है देखने को मिलती है कि कोई व्यक्ति इस जाति का था या निम्न जाति का था, तो उस जाति के व्यक्ति को मान लीजिए कि घोड़े पे बारात उसकी निकल रही थी, उसको घोड़े पर बैठने की मनाही या गांव वालों ने उसको नहीं बैठने दिया, वो दलित प्रजाति का था। तो यहां पर देखिए अवसर जो हो गए वो क्या हो गए, सीमित हो गए। तो ऑब्वियस सी बात है कि जहां पर अवसर सीमित हो जाएंगे तो वो अवसर उसको शिक्षा प्राप्त करने में बाधक बनेंगे, स्वास्थ्य में बाधक बनेंगे और आय में, आय सुनिश्चित करने में बाधक बनेंगे। मान लीजिए कोई व्यक्ति निम्न जाति का है, उसको कोई व्यक्ति नौकरी ही नहीं दे रहा, तो फिर वो व्यक्ति शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधनों तक पहुंच कैसे सुनिश्चित कर पाएगा? तो यही पूरा कॉन्सेप्ट बोलता है समता के बारे में। उम्मीद करता हूं आप लोगों को यह वाली बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ठीक है, उदाहरण के तौर पर किसी भी देश में यह जानना रुचिकर होता है कि विद्यालय से विरत अधिकांश छात्र किस वर्ग से हैं। विद्यालय से विरत मतलब ऐसा होता है कि कई जगह जो होता है स्कूल स्कूल से जो होते हैं, जैसे कि मान लीजिए नाइन्थ क्लास में सौ बच्चे पढ़ रहे हैं, टेंथ क्लास में प्रमोट होकर उन बच्चों को जाना चाहिए, लेकिन गाँव में ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं। हो सकता है वो बाल मजदूरी कर रहे हो, लड़कियों को कम उम्र में उनका विवाह कर दिया जा रहा हो और वो क्या कर रहे हैं, स्कूल छोड़ दे रही हैं। तो विरत का मतलब होता है ड्रॉप आउट। इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं, विरत का मतलब होता है ड्रॉप आउट। मतलब हम हमारे देश में जानना रुचिकर है कि विद्यालय से विरत अधिकांश छात्र किस वर्ग से हैं। ऐसा तो नहीं कि दलित वर्ग के लोग अधिकांश जो है स्कूल छोड़ दे रहे हैं। तो ये बातें यहां पर सोचने वाली है। तब ऐसी घटनाओं के पीछे कारणों का पता लगाना चाहिए। भारत में स्त्रियां और सामाजिक एवं आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए वर्गों के व्यक्ति बड़ी संख्या में विद्यालय से विरत होते हैं। भारत में आप लोग देखेंगे कि drop out rate, drop out मतलब एक क्लास से जैसे ही आप दूसरी क्लास में जाते हैं तो कितने बच्चे प्रमोट होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं ड्रॉप आउट। मान लीजिए कोई बच्चा स्कूल छोड़ दे रहा है तो हम लोग बोलेंगे कि भारत के संदर्भ में अगर हम लोग देखें तो ड्रॉप आउट रेट या जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं विरत छात्र बहुत ज्यादा है। अक्सर आप गांव में पाएंगे, मान लीजिए सौ बच्चे जो हैं वो नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, तो टेंथ क्लास में जैसे ही टेंथ क्लास में आएंगे सौ में से मान लीजिए सिर्फ पचास बच्चे ही जो है वो टेंथ क्लास में चले गए। ऐसा नहीं है फेल हो गए, मान लीजिए सौ के सौ ही पास हो रहे हैं तो भी पचास बच्चे ही टेंथ क्लास में पढ़ने के इच्छुक हैं, क्योंकि पचास लोगों को या तो मजदूरी करनी पड़ रही है या लड़कियों को ये बोलकर स्कूल छुड़वा दिया जा रहा है कि भैया आप पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। जैसे ही आप पचास पे आते हैं, इलेवंथ में आएंगे तो ये संख्या और कम हो जाएगी, वो पच्चीस हो जाएगी और टेंथ तक आते आते टेंथ जो है अगर ट्वेल्थ तक हम लोग आएंगे तो ये पच्चीस से संख्या क्या रह जाएगी, टेन रह जाएगी या दस रह जाएगी। तो इस तरीके की घटनाएं हमारे भारत में होती हैं। ड्रॉप आउट रेट या विरत छात्रों की संख्या या छात्राओं हम लोग देख लें वो बहुत ज्यादा होती है। वो किसी भी कारण से हो सकती है, वो लिंग के कारण से हो सकती है, वो जाति प्रथा के कारण हो सकती है। ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है ना, पिछड़े वर्गों के कारण हो सकती है या भेदभाव के कारण वो चीजें घटित हो सकती हैं। तो हम लोगों को उसके कारणों का जो है पता लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है। इससे पता चलता है कि शिक्षा तक पहुंच ना होना किस प्रकार इन वर्गों के विकल्पों को सीमित करता है। याद रखिए महबूब उल हक ने क्या बोला था, मानव विकास तो मैं उसी को मानूंगा कि भैया विकल्प किसी व्यक्ति के पास कितने उपलब्ध हैं। बहुत अच्छी बात है, मान लीजिए आपके पास है, आप बहुत अच्छे परिवार से हैं मान लीजिए, तो आपके पास अपॉर्चुनिटीज खुली हुई है। आपको कहां खाना खाना है, आपके पास दस रेस्टोरेंट्स की लिस्ट है। आपको कहां कोचिंग करनी है, कहां किस स्कूल में पढ़ना है, आपके पास दस जो है स्कूल या कोचिंग संस्थानों की लिस्ट है। आपको किस कंपनी के ब्रांड के कपड़े पहनना है तो आपके पास दस जो है कंपनी के शोरूम्स उपलब्ध हैं। इसी को तो बोलते हैं मानव विकास। मान लीजिए किसी के पास अपॉर्चुनिटी सीमित नहीं है, कोई व्यक्ति मान लीजिए गरीब है, अब गरीब के पास पिज्जा बर्गर खाने की अपॉर्चुनिटी नहीं है तो हम बोलेंगे कि उसका मानव विकास का स्तर जो है वो कम है। तो ऑब्वियसली इन सभी कारणों से, कौन से कारण, लिंग के कारणों से या स्कूल छोड़ने के कारण से हमें पता चलता है कि वहां पर अवसर जो है वो लिमिट हो रहे हैं और ऑब्वियसली बात है कि वहां पर मतलब मानव विकास प्रभावित हो रहा है। तो हम लोगों ने समता जो है वो बहुत अच्छे से पढ़ ली। एक बार मैं फिर से आप लोगों को रिवाइज करवा दे रहा हूं, बता दे रहा हूं कि हम पढ़ क्या रहे हैं। हम लोगों ने इसके पहले वाली वीडियो में जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था मानव विकास और मानव वृद्धि में अंतर, उसके बाद मैंने बताया था कि महबूब उल हक ने क्या बोला था। महबूब उल हक ने बोला था कि भैया विकल्प उपलब्ध होने चाहिए। अगर विकल्प किसी व्यक्ति के पास उपलब्ध है तो मैं मानूँगा कि भैया वो जो व्यक्ति है वो विकसित व्यक्ति है और वहाँ पर मानव विकास बहुत ज्यादा है। फिर इसमें एक लाइन अमर्त्य सेन ने भी जोड़ दी थी, आप लोगों को पता है कि सिर्फ विकल्प उपलब्ध होना जरूरी नहीं है, विकल्प को चुनने की स्वतंत्रता भी उपलब्ध होना जरूरी है। मगर हम मतलब हमें इंडिपेंडेंस है, हम चुन पा रहे हैं। मान लीजिए हमारे पास बहुत ज्यादा ऑप्शंस तो हैं, मुझे कपड़े खरीदने हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन मेरे पास उन ऑप्शंस को लिमिट कर दिया किसी भी सरकार ने या हमारे घर वालों ने, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि भैया मेरा मानव विकास नहीं हो पाया। और मानव विकास के तीन स्तंभ भी हम लोगों ने देख लिए थे, कौन कौन से? शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधनों तक पहुँच। और संसाधनों तक पहुँच मतलब सीधा सा मतलब उसका होता है आय। और ये तीन चीजें कैसे सुनिश्चित होती हैं? ये तीन चीजें सुनिश्चित होती हैं समता से। तो पहली चीज हम लोगों ने देख ली है, समता यहां पर देख लिया है। अब हम लोग देखेंगे सतत पोषणीयता। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर आप लोगों को डायरेक्ट आप इस वीडियो को देखेंगे तो आप लोगों को कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर नहीं होंगे। इसके पहले वाली वीडियो आप जरूर देखिए। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें। किसी भी चीज में डाउट हो तो तुरंत बिना हिचके आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियोस में उन डाउट्स को डेफिनेटली जो है वो क्लियर कर दूँगा। चलिए समता हम लोगों ने देख लिया, अब हम लोग देख लेते हैं सतत पोषणीयता। तो सतत पोषणीयता का मतलब क्या होता है? निर्वहन का अर्थ है अवसरों की उपलब्धता में निरंतरता। पोषणीयता का मतलब होता है सतत, सतत का मतलब होता है लगातार। ऐसा तो नहीं है कि आज हमारे पास अपॉर्चुनिटीज उपलब्ध है, कल के दिन अपॉर्चुनिटीज उपलब्ध नहीं है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हमेशा अपॉर्चुनिटीज ज्यादा और लंबे समय तक जो होनी चाहिए उपलब्ध होनी चाहिए, उसी को बोला जाता है सतत पोषणीयता। तो निर्वहन का मतलब होता है अवसरों की उपलब्धता में क्या होनी चाहिए, निरंतरता होनी चाहिए, कंटिन्यूटी होनी चाहिए। सतत पोषणीयता मानव विकास के लिए आवश्यक है। प्रत्येक पीढ़ी को समान अवसर मिले, समस्त पर्यावरणीय, वित्तीय एवं मानव संसाधनों का उपयोग भविष्य को ध्यान में रखकर करना चाहिए। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि भैया हमारे पास जो अवसर उपलब्ध हैं सिर्फ हमारे लिए रहें, भविष्य की पीढ़ी का हम ध्यान ना रखें। तो हमें हमारे लिए अवसर तो सुनिश्चित करने ही करने हैं, हमें भविष्य की पीढ़ी के लिए भी अवसर सुनिश्चित करने हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो आज के लिए तो मानव विकास बहुत अच्छे से हो जाएगा, नेक्स्ट ईयर या आने वाली जनरेशन के लिए मानव विकास सुनिश्चित नहीं हो पाएगा। तो अवसर जो होने चाहिए उनमें निरंतरता होनी चाहिए। इन संसाधनों में से किसी भी एक का दुरुपयोग भावी पीढ़ियों के लिए अवसरों को कम कर देगा। कोई से भी संसाधन हो सकते हैं भाई, मान लीजिए पानी है, पानी को आप एक्सेस यूज करते हैं, बहुत ज्यादा उसका दुरुपयोग करते हैं, तो वो भावी पीढ़ियों के लिए अवसरों को क्या कर देगा, कम कर देगा। वहां पर क्या प्रभावित होगा, वही ध्यान रखिए, शिक्षा, स्वास्थ्य और जीवन स्तर। तो शिक्षा, स्वास्थ्य प्रभावित होगा कि नहीं होगा? भाई मान लीजिए आपने पानी बहुत ज्यादा बहाया, उसका बहुत ज्यादा दुरुपयोग किया, तो यहां पर सतत पोषणीयता रह गई क्या? नहीं रह गई। तो इसीलिए बोलते हैं कि संसाधनों तक जो होने चाहिए, वो संसाधन, जैसे ही हम कोई संसाधन यूज कर सकते हैं, वो संसाधन पर्यावरणीय रूप से जो है वो सतत होने चाहिए। मतलब उनमें ऐसा होना चाहिए कि हम लोग ऐसा ना हो कि वो जितने भी संसाधन हम यूज कर रहे हैं वो भविष्य की पीढ़ियों के लिए ना बचे। वो कुछ भी हो सकते हैं, चाहे वो जल हो, चाहे वो कोयला हो, कोई भी चीज हो सकती है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को सतत पोषणीयता का ये कॉन्सेप्ट है वो बहुत समझ में आ गया होगा। देखिए इसी के आगे क्या लिखा गया है कि बालिकाओं का विद्यालय भेजा जाना एक अच्छा उदाहरण है। ठीक है, बालिका जो लड़कियां हैं मान लीजिए स्कूल में पढ़ती हैं तो उनके लिए ये बहुत अच्छा होता है। क्यों? उनके पास आगे चलकर भविष्य में ऑप्शंस जो होते हैं वो खुल जाते हैं, वो मुखर हो जाती हैं, वोकल हो जाती हैं अपने अधिकारों के लिए। ऑब्वियस सी बात है कि उनका कोई शोषण नहीं कर पाता। तो बालिकाओं का विद्यालय भेजा जाना एक बहुत अच्छा उदाहरण है। यदि एक समुदाय अपनी बालिकाओं को विद्यालय में भेजने के महत्व पर जोर नहीं देता, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कि कोई एक समुदाय है जो बालिकाओं को विद्यालय नहीं भेजता, तो युवा होने पर इन स्त्रियों के लिए अनेक अवसर समाप्त हो जाएंगे। तो ऐसा होगा कि जैसे ही वो लड़कियां बड़ी होंगी तो ऑब्वियस सी बात है उनके पास अवसर या अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो सीमित हो जाएंगी। वो मान लीजिए कल को उनकी शादी होगी तो वो अपने लिए उपयुक्त वर या फिर लड़का जो है उसका चुनाव नहीं कर पाएंगी, उनके पास ऑप्शंस क्या रहेंगे, सीमित होंगे। कल की वो कल को कल के दिन मान लीजिए वो माँ बनेंगी तो अपने बच्चे को अगर मान लीजिए कोई सुविधा उन्हें उपलब्ध करानी है वो नहीं करा पाएंगी। क्यों नहीं करा पाएंगी? क्योंकि उनको पता है कि स्कूल छोड़ दिया गया, स्कूल छोड़ दिया गया तो नौकरी नहीं लगी, नौकरी नहीं लगी तो पैसे भी नहीं मिलेंगे। तो सारी चीजें आपस में क्या होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं। उनकी वृत्तिका के विकल्पों में तीव्रता से छटनी हो जाएगी। वृत्तिका मतलब उनकी जो जीवन उनका किस तरीके से चल रहा है, जिसको हम लाइवलीहुड बोलते हैं, तो उनकी वृत्तिका के विकल्पों में तीव्रता से छटनी हो जाएगी और यह अनेक यह उनके जीवन के अन्य पक्षों को भी प्रभावित करेगा। ऑब्वियस सी बात है, तो इनके सारे एस्पेक्ट जो हैं कोई उस महिला के या उस बच्ची के जो है प्रभावित होंगे, चाहे वो शिक्षा हो, उसका स्वास्थ्य हो, सारी चीजें जो है इस चीज से प्रभावित हो जाएंगी। किस चीज से? कि मान लीजिए सिर्फ अगर हम लोगों ने विद्यालय नहीं भेजा। अतः प्रत्येक पीढ़ी को अपनी भावी पीढ़ियों के लिए अवसरों और विकल्पों की उपलब्धता को सुनिश्चित करना चाहिए। तो इसी को तो बोलते हैं सतत पोषणीयता, कि हमें हमारी पीढ़ी के लिए भी ध्यान रखना है और हमें भविष्य की पीढ़ी के बारे में भी सोचना है। तो हमें प्रत्येक पीढ़ी के बारे में या भावी पीढ़ियों के लिए अवसरों को समान रूप से उपलब्ध हो, इस बात की सुनिश्चितता होनी चाहिए। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वाली बात जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो सतत पोषणीयता हम लोगों ने समझ ली है, हम लोगों ने यह भी समझ लिया है कि समता क्या होती है। नेक्स्ट चीज हम लोगों को देखना है उत्पादकता, जिसको हम लोग बोलते हैं productivity. देखिए मैं इंग्लिश या टर्मिनोलॉजी आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं, जैसे कि मान लीजिए यहां पर लिखा हुआ है वृत्ति का। अब कई बार एनसीईआरटी में जो है हिंदी जो होती है बहुत ज्यादा टिपिकल होती है, इसलिए मैं जानबूझकर इंग्लिश टर्मिनोलॉजी यूज करता हूं, क्योंकि इंग्लिश टर्मिनोलॉजी हम लोग जो है वो डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं। मान लीजिए आपको हिंदी समझ में ही नहीं आई तो आप कैसे जो है आप लोगों के आप लोगों का काम चलेगा, इसलिए बीच बीच में मैं बोलता रहता हूं। अगर आप लोगों को कोई दिक्कत है, मान लीजिए किसी एक कोई टर्मिनोलॉजी आप लोगों को ऐसा लगता है कि सर इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या होता है या इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, तो मैं उसको बहुत अच्छे से समझा दूंगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। और यही काम तो करता है मैग्नेट ब्रेन्स। आज जो जटिल से जटिल कॉन्सेप्ट्स होता है या बातें होती हैं उनको आसान भाषा में आपके लिए समझाने का काम करता है। वीडियो अच्छी लग रही हो, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए productivity या उत्पादकता क्या होती है।
यहां उत्पादकता का अर्थ है मानव श्रम उत्पादकता अथवा मानव कार्य के संदर्भ में उत्पादकता। मतलब हमें पता है कि किसी व्यक्ति का स्वास्थ्य बहुत अच्छा है या यदि उसकी शिक्षा बहुत अच्छे से पूरी हुई है तो ऑब्वियस सी बात है कि उसकी उत्पादकता जो है वो बहुत अच्छी होगी। लोगों में क्षमताओं का निर्माण करके ऐसी उत्पादकता में निरंतर वृद्धि की जानी चाहिए। मतलब लोगों की क्षमता या कैपेसिटी बिल्डिंग का काम जो है अगर बहुत अच्छे से हो रहा है, अगर कैपेसिटी उसके अंदर बहुत अच्छी है, क्षमता बहुत अच्छी है, स्किल बहुत अच्छी है, तो वो शिक्षा, स्वास्थ्य संसाधनों तक पहुंच सुनिश्चित कर ही लेगा। अंततः जन समुदाय ही राष्ट्रों के वास्तविक धन होते हैं। हमें पता है कि किसी भी राष्ट्र की वास्तविक संपत्ति या एसेट क्या होते हैं, लोग ही तो होते हैं। तो लोगों की productivity जो होनी चाहिए वो बहुत ज्यादा हाई होनी चाहिए। तो किसी भी देश की जो असली संपत्ति होते हैं वो वहां के लोग होते हैं। इस प्रकार उनके ज्ञान को बढ़ाने के प्रयास अथवा उन्हें बेहतर चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध कराने से उनकी कार्य क्षमता जो होती है वो सुनिश्चित होती है। अगर हमें अच्छा अच्छी शिक्षा देंगे, उनका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा। मान लीजिए स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं है तो कोई व्यक्ति प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिव काम कैसे कर पाएगा? मान लीजिए कोई व्यक्ति कार फैक्ट्री या कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में लगा हुआ है और उसका स्वास्थ्य हमेशा गड़बड़ रहता है तो कैसे कार प्रोड्यूस होंगी? वो कोई भी मतलब कोई भी प्रोडक्ट हो सकता है, मैं यहां पर कार का एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो अच्छा स्वास्थ्य सुनिश्चित अगर नहीं होगा तो productivity भी सुनिश्चित नहीं होगी। तो यहां पर हम लोगों ने उत्पादकता जो है वो बहुत अच्छे से समझ ली है। और लास्ट कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं सशक्तिकरण। सशक्तिकरण को इंग्लिश में बोला जाता है empowerment. क्या मतलब होता है इसका? सशक्तिकरण का अर्थ है अपने विकल्प चुनने के लिए शक्ति प्राप्त करना। अब देखिए इसका आसान एग्जांपल यह है कि हमें सशक्त बनाना है, चाहे वो पुरुष हो चाहे वो महिला हो, हमें सशक्त बनाना है। मान लीजिए कल को एक लड़की है मान लीजिए, और इस लड़की की शादी मान लीजिए सुनिश्चित करनी है या उसकी शादी हम लोगों को करनी है, लेकिन वो लड़की मान लीजिए अच्छी पढ़ी लिखी है, पढ़ी लिखी है तो ऑब्वियसली उसके सारी चीजों का उसको क्या है, ज्ञान है, तो वो अपने लिए लड़का या वर उसको उसका जो चुनाव करना है वो सुनिश्चित कर सकती है कि भैया लड़का जो होना चाहिए वो अच्छा कमाने वाला होना चाहिए, इस सिटी में रहना चाहिए, उसका स्टेटस जो होना चाहिए वो ये किसी भी तरीके का स्टेटस अगर उसने सोच रखा है मन में तो वो स्टेटस जो है उस लड़के का वो होना चाहिए। तो ये यहां पर क्या हो रहा है, विकल्प उसके पास जो है वो मल्टीपल ऑप्शंस जो है उपलब्ध हैं। मान लीजिए उसको शिक्षा अच्छी नहीं मिली तो वो सशक्त नहीं हो पाएगी। empowerment कैसे आता है? empowerment कैसे आता है? empowerment आता है शिक्षा से। आप लोग खुद देखेंगे कि मान लीजिए कोई लड़की है, वो अच्छा पढ़ लिख जाती है तो वो अपने अधिकारों को जानती है, वो परिवार में भी अपने अधिकारों को जो है बताती है, समाज में भी अपने अधिकारों को बताती है। मान लीजिए अच्छा पढ़ लिख गई, वो आईपीएस बन गई, मान लीजिए पुलिस अधिकारी बन गई, तो वो कितने लोगों की जो है रक्षा जो है या चीजें जो है वो सुनिश्चित कर सकती है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं empowerment. तो empowerment का या सशक्तिकरण का मतलब क्या होता है? अपने विकल्प चुनने के लिए शक्ति प्रदान करना। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसके पास विकल्प उपलब्ध है लेकिन वो चुन नहीं पा रहा, तो हम लोग क्या बोलेंगे, वो व्यक्ति एम्पावर नहीं है। कोई महिला है, मान लीजिए उसका बच्चा जो है जिद कर रहा है खिलौने की, लेकिन महिला जो है या जो बच्चा है उसके महिला के पास पैसा नहीं है कि वो खिलौने को क्या कर सके, परचेस कर सके, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि वहां पर वो महिला क्या है, सशक्त नहीं है या एम्पावर नहीं है, क्योंकि वो अपने विकल्पों को नहीं चुन पा रही है। तो सशक्तिकरण का मतलब आप समझ ही गए होंगे कि अपने विकल्पों को चुनने के लिए शक्ति प्रदान या प्राप्त करना। ऐसी शक्ति बढ़ती हुई स्वतंत्रता और क्षमता से आती है। ये शक्ति कहां से आती है? ये शक्ति आती है इंडिपेंडेंस यानी स्वतंत्रता से और कैपेसिटी से, और ये सारी चीजें जुड़ी हुई हैं शिक्षा से और स्वास्थ्य से। लोगों को सशक्त करने के लिए सुशासन एवं लोकोन्मुखी नीतियों की आवश्यकता होती है। हम लोगों को सशक्त कैसे करेंगे या एम्पावर कैसे करेंगे, तो इसके लिए अच्छी गुड गवर्नेंस होना बहुत ज्यादा जरूरी है। सरकार अच्छी नीतियां बनाए, ये होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो एम्पावर करने के लिए सुशासन होना चाहिए, अच्छी गवर्नेंस होनी चाहिए, सरकार अच्छे से रूल करे, ये भी जरूरी है। और अच्छी लोकोन्मुखी, लोकोन्मुखी का मतलब होता है जो लोगों को देखकर उन्मुखी, उनके उन्मुख जो नीतियां बनती हैं उसको हम लोग उसको हम लोग बोलते हैं लोकोन्मुखी नीतियां। तो सुशासन और लोकोन्मुखी नीतियां जो है वो सरकार की ओर से जरूरी होती हैं किसी भी व्यक्ति के सशक्तिकरण के लिए। सामाजिक एवं आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए समूहों के सशक्तिकरण का विशेष महत्व है। ऑब्वियस सी बात है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति पिछड़े समुदाय से आता है, मान लीजिए दलित समुदाय से आता है, तो उनका सशक्तिकरण, उनका empowerment बहुत ज्यादा जरूरी है। उनके लिए अवसरों की सुनिश्चितता होना बहुत ज्यादा जरूरी है और सरकार को भी इस डायरेक्शन में, इस दिशा में सोचने की बेहद आवश्यकता है। इस तरीके से हम लोगों ने मानव विकास के चार स्तंभों को देख लिया। आप लोग इन चार स्तंभों को याद रखिएगा। क्या देखा हम लोगों ने? हम लोगों ने देखा समता, हम लोगों ने देखा सतत पोषणीयता, हम लोगों ने देखा उत्पादकता और लास्ट में हम लोगों ने देखा सशक्तिकरण। और ये चार चीजें अगर सुनिश्चित हो जाती हैं तो शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधनों तक पहुंच सुनिश्चित हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके से मैग्नेट ब्रेन्स जो है सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board में आप लोगों के लिए क्लासेस लेकर आता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मैग्नेट ब्रेन्स चैनल्स पर चलाई जा रही हैं। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो है YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, आज की इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और किसी भी तरीके का कोई डाउट हो तो जो है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप देख सकते हैं। इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलता है यदि आप वेबसाइट पर विजिट करते हैं। यहाँ पर आप लोगों को सारे कोर्सेज जो हैं वो सिंक्रोनाइज्ड वे में प्लेलिस्ट की फॉर्म में आपको सारी चीजें जो हैं वो दिख जाएंगी अगर आप यूट्यूब पर जाते हैं तो। ई नोट्स ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहां से आप लोगों को एक्सेस मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you so much.